Hello friends, welcome back to Study with Gyan Prakash. दैनिक रोजगार समाचार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आजकल सोशल मीडिया में एक बात पर काफ़ी चर्चा हो रही है कि UP TGT PGT 2022 की परीक्षा ये जुलाई माह में हो सकती है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि इसके लिए जो आवेदन लिए गए थे वो लगभग आठ नौ महीने पहले लिए गए थे, लेकिन उसके बाद चयन बोर्ड में जो सदस्य होते हैं धीरे धीरे उनकी संख्या कम होती गई। वर्तमान में तो स्थिति ये है कि कोई भी ऐसा सदस्य नहीं है जो अध्यक्ष के पद पर काम कर सके और स्टाफ पूरा हो सके ताकि ये प्रक्रिया जो है आगे बढ़ सके। जैसा कि आप लोग जानते हैं, उत्तर प्रदेश में प्राइमरी के साथ साथ जूनियर और टीजीटी पीजीटी साथ ही साथ असिस्टेंट प्रोफेसर और जो भी संस्थाएं जहां पर शिक्षक की आवश्यकता होती है सभी में भर्ती एक आयोग के माध्यम से किए जाने के लिए उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग गठित करने के लिए अधिनियम 2019 पारित किया गया था, जिसमें सुधार करने के लिए दो मई 2023 को जो यहाँ पर एक उच्च शिक्षा सेवा आयोग के अपर सचिव हैं सुधीर एम बोबड़े, उनके निर्देशन में एक कमेटी गठित की गई है। इसमें कुल 12 सदस्य हैं और इस कमेटी को क्या रिपोर्ट देना है कि 2019 का जो अधिनियम पारित किया गया था उसमें सुधार किया जाएगा, यानी कि जो ड्राफ्ट कमेटी ये बनाई गई है उसे अगले पाँच दिनों में हिंदी और अंग्रेजी में 2019 के अधिनियम में सुधार करते हुए अपना जो ड्राफ्ट है उसको तैयार करना है और इस ड्राफ्ट के तैयार होने के पश्चात फिर जो है शिक्षा सेवा आयोग में पदाधिकारियों की नियुक्ति की जाएगी। जैसा कि आप लोग जानते हैं, पदाधिकारियों की नियुक्ति की जो प्रक्रिया होती है कोई एक दिन में पूरी नहीं होती है, इसमें वक्त लगता है, कभी-कभी तो महीनों का भी वक्त लग जाता है। ऐसी स्थिति में अगर देखा जाए तो ये महीना मई का चल रहा है और लगभग आधी मई बीत चुकी है। ड्राफ्ट मिलने के पश्चात उसका अध्ययन किया जाएगा, उसके बाद पदाधिकारियों के लिए आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे, फिर पदाधिकारियों की नियुक्ति होगी, तो इसमें भी कम से कम 15 से 20 दिन या एक महीने का समय लग सकता है। देन आफ्टर जो भर्तियां पेंडिंग हैं, जैसे कि आप जानते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर या फिर टीजीटी पीजीटी या फिर जिनके लिए आवेदन लिए जा चुके हैं उनके लिए फिर अध्ययन किया जाएगा और फिर परीक्षा की तैयारी की जाएगी। साथ ही साथ जिन पदों के लिए अधियाचन मिल चुके हैं अभी उस पर भी निर्णय लेना शेष रहेगा कि जैसे कि एल टी ग्रेड के बारे में जो अधियाचन है वो यूपीपीएससी को मिले हैं, तो यहाँ पर एक और भी निर्णय लेना पड़ेगा कि इस बार की एल टी ग्रेड शिक्षक भर्ती वो आयोग ही करवाएगा, यानी कि यूपीपीएससी ही करवाएगा, या फिर ये भर्ती शिक्षा सेवा आयोग को ट्रांसफर होगी। सारी प्रक्रियाओं में वक्त लगना लाजमी है और यहाँ पर जो ये चर्चा हो रही है कि जुलाई 2023 में UP TGT PGT की परीक्षा होगी, तो ये बिल्कुल भी संभावित नहीं लग रही है और ना ही इसके बारे में अभी तक कोई ऑफिशियल डिक्लेरेशन आया है। तो फ्रेंड्स, नए आयोग के गठन में अभी काफ़ी वक्त लगना है और इसके बाद टीजीटी पीजीटी की जो परीक्षा होगी उस पर मंथन किया जाएगा। देन आफ्टर आपकी परीक्षा होगी। अगर सामान्य रूप से देखा जाए तो ये परीक्षा अगस्त के बाद ही कभी भी हो सकती है। और इसमें भी आप जानते ही हैं कि टीजीटी में भी आपको जो है शनिवार रविवार मतलब दो सप्ताह के लिए चार तारीखें कम से कम इसमें फिक्स रखनी पड़ती हैं। तो फिलहाल अभी जो ये परीक्षा होगी इसमें थोड़ा वक्त है आपके पास। अगर आपकी तैयारी अभी तक नहीं हो पाई है तो अपनी तैयारी को धारदार बनाइए, क्योंकि इस बार पदों की संख्या काफ़ी कम है और जो अभ्यर्थी इसमें लगे हुए हैं, मैं कई लोगों से मिल चुका हूँ, वो प्रतिदिन 10 से 12 घंटे अपनी स्टडी कर रहे हैं और सोशल मीडिया पर इसमें बिल्कुल भी एक्टिव नहीं है। तो यहाँ पर अभी कितना वक्त लगेगा ये तो समय बताएगा, लेकिन ये परीक्षा जुलाई के बाद यानी कि अगस्त के बाद ही हो पाएगी, उसके पहले होने की कोई संभावना नहीं है। फिलहाल जो ड्राफ्ट कमेटी बनाई गई थी उसके बारे में जानकारी यही है कि डॉक्टर भगवती सिंह इसके सदस्य सचिव बनाए गए हैं। बाकी अभी ड्राफ्ट कमेटी तैयार हुई या नहीं हुई इसके बारे में कोई भी लेटेस्ट अपडेट नहीं है। जैसे कोई अपडेट आती है आपको जानकारी उपलब्ध करवा दी जाएगी। दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर छत्तीस हज़ार नई शिक्षक भर्ती के बारे में। हालांकि ये शिक्षक भर्ती 2016 में आई थी, लेकिन उसको अब हाई कोर्ट के द्वारा रद्द कर दिया गया है और इस भर्ती में भी बहुत बड़ी अनियमितता या यूँ कहिए कि धांधली देखने को मिली थी और ये भर्ती है छत्तीस हज़ार शिक्षकों की पश्चिम बंगाल से। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये बात बिल्कुल क्लियर हो चुकी है कि इस भर्ती में तमाम ऐसे भर्ती रहे जिनके कट ऑफ चयनितों से ऊपर रहे, लेकिन वो चयनित नहीं हुए और भाई भतीजावाद देखने को मिला, सिफारिश भी देखने को मिली। बहुत सारे लोग इस प्रकार से इस भर्ती में शामिल हो गए जो सिर्फ और सिर्फ सिफारिश के आधार पर आ गए और अंततः जब सारे साक्ष्य हाई कोर्ट के सामने रखे गए तो हाई कोर्ट ने इस भर्ती को रद्द कर दिया है और ये कहा है कि आगामी चार महीने में सरकार एक नई शिक्षक भर्ती करे। मामला पश्चिम बंगाल का है, जहां की सरकार जो चला रही हैं ममता बनर्जी, और ममता बनर्जी अपने लिए वो काफ़ी नेक छवि बनाने में प्रयासरत रहती हैं और वो कहती हैं कि मेरे यहाँ कुछ भी धांधली नहीं होती है। लेकिन ये धांधली सामने आने के बाद सरकारों पर प्रश्न लगना लाजमी होता है कि आखिर इस प्रकार की अपारदर्शिता क्यों देखने को मिलती है लगभग हर शिक्षक भर्ती में, चाहे वो शिक्षक भर्ती किसी भी प्रदेश से क्यों ना आती हो। मैं यहाँ पर किसी भी प्रदेश का नाम लिए बगैर आपसे यही कहना चाहूँगा कि बात चाहे किसी भी प्रदेश की होती है, जब वहाँ पर बात शिक्षक भर्ती की आती है तो कुछ न कुछ अनियमितता, धांधली, अपारदर्शिता देखने को मिली जाती है, जो कि बाद में इस पर क्या होता है कुछ पता भी नहीं चलता है और अंततः ये भर्तियाँ पूरी भी हो जाती हैं। लेकिन मामला जब कोर्ट में जाता है तो काफ़ी वक्त लग जाता है और इस प्रकार से जो भर्ती मात्र छः महीने में पूरी हो सकती है वो कभी-कभी तो चार पाँच साल छः साल भी चलती रहती है। जैसे कि हम बात करें यहाँ पर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में, जिसमें आरक्षण में धांधली के बारे में बात कही गई थी और यहाँ पर जो आरक्षण मिलना चाहिए था जिन अभ्यर्थियों को, उनको आरक्षण में यहाँ पर अधिकारियों के द्वारा मतलब जो आरक्षित सीटें थी वो धांधली में चली गई और फिर जो मामला है वो आप जानते ही हैं कि काफ़ी लंबे समय से इस पर बहस चल रही है, मांग की जा रही है, पत्र लिखे जा रहे हैं, लेकिन अभी तक इस पर कोई भी पॉजिटिव चीज़ें चीज़ें जो हैं वो देखने को नहीं मिल रही हैं। फिलहाल उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों ने अधिकारियों पर आरक्षण में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए कार्रवाई की मांग की है और उन्होंने इस बात के लिए राष्ट्रपति, राज्यपाल, प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री को पत्र भेजकर न्याय दिलाने की मांग की है। फिलहाल फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश में जो अंतिम प्राइमरी शिक्षक भर्ती आई थी वो यही उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती थी। उसके पश्चात कोई भी नई शिक्षक भर्ती नहीं आ पाई है। हालांकि अभ्यर्थी लंबे समय से मांग कर रहे हैं एक नई शिक्षक भर्ती की, लेकिन मुझे यही प्रतीत होता है कि जब उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग का गठन हो जाएगा उसके पश्चात ही आपको नई शिक्षक भर्ती देखने को मिलेगी। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की न्यूज़ अपडेट और जो लोग प्राइमरी शिक्षक भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं वो कम से कम 2023 के अंतिम, मतलब कि आप अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तक इंतज़ार करें। मुझे उम्मीद है कि अक्टूबर में आपको एक नई शिक्षक भर्ती देखने को मिल सकती है, क्योंकि पदों की संख्या भी रिक्त है और हो सकता है कि आपको एक नई भर्ती देखने को मिल जाए। हालात कुछ इसी ओर इंडिकेट कर रहे हैं। तब तक आपका जो आयोग है ये भी गठित हो ही जाएगा और तब तक जो है प्राइमरी के साथ साथ जो बाकी भर्तियां होनी हैं, कौन सा आयोग करवाएगा, कैसे करवाएगा, सारी बातें स्पष्ट हो जाएंगी। तो हो सकता है कि एक नई शिक्षक भर्ती प्राइमरी में भी आपको मिल जाए। फिलहाल फ्रेंड्स, आप सभी के लिए बेस्ट ऑफ लक। जो लोग परीक्षा में शामिल हो रहे हैं UPPSC 2023 की प्रारंभिक परीक्षा में, तो आज ही अपना एडमिट कार्ड आप लोग अपना प्रिंट आउट वगैरह ले लें और जो भी गाइडलाइंस हैं उसकी एक बार स्टडी कर लें। जो पेन वगैरह रखना है उसको रख लें, स्मार्टफोन वगैरह लेके मत जाइएगा। साथ ही साथ जो अगर आपके पास स्मार्ट वॉच है तो उसको तो कतई मत पहनिएगा। और समय से पहले पहुँचिए, 10 मिनट पहले गेट बंद हो जाएंगे। तमाम इंस्ट्रक्शंस जो आपके एडमिट कार्ड पर हैं तो उसको भी आप लोग पढ़िए, उनका पालन करिए। और मैं आप सभी को शुभकामनाएं देता हूं कि आपने जितनी मेहनत करी है उसके मुताबिक आपको परिणाम मिले। Thank you so much, have a great day, जय हिंद।